Welcome welcome to Fobs education. Fobs education में आपका स्वागत है। जैसा कि अभी आप देख रहे होंगे, दिल्ली पुलिस के एग्जामिनेशन चल रहे हैं और उसके लिए क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन रहा है। आर्ट एंड कल्चर के अंतर्गत टॉपिक्स बन रहे हैं, उनके सिनेरियो अलग अलग बन रहे। तो आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा, काफ़ी ज़्यादा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है, जिसे जाना जाता है स्टैटिक का टॉपिक रहेगा, जिसे हम जानते हैं किस नाम से, IMPORTANT TRIBES IN INDIA। इसे जाना जाता है किस नाम से, IMPORTANT TRIBES IN INDIA, या इसे जाना जाता है पर्टिकुलर भारत की महत्वपूर्ण जनजातियाँ। मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन आता है, इसे जाना जाता है भारत की महत्वपूर्ण जनजातियाँ। ये आपके जो भी अपकमिंग एग्जाम है, जैसे एसएससी जीडी है, एसएससी सीएचएसएल है, उन सब एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आपके लिए पूछा जाएगा और मैक्सिमम कितना वन टू टू मार्क्स के क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। पिछले कुछ वर्षों की बात इससे भी क्वेश्चन आ रहे हैं। तो जो लेटेस्ट आपका सिनेरियो बना है वो बना है IMPORTANT TRIBES IN INDIA। और सबसे बड़ी बात, आपको ट्राइब्स पूरी की पूरी इसी क्लास में याद होंगी, इसकी गारंटी हमारे ऊपर है। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आपको क्या होंगे, याद रहेंगे। और हम ये भी चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं, उनका क्रम क्या है, ऑर्डर क्या है, और सबसे बड़ी बात इनके पूछने का तरीका क्या होता है। तो ये पूरी सिनेरियो इस पे बनेगा। हमारा टॉपिक कौन सा है, IMPORTANT TRIBES IN INDIA, या इसे जाना जाता है भारत की महत्वपूर्ण जनजातियों के बारे में हम चर्चा करेंगे। कौन-कौन सी होती हैं, क्या-क्या चीजें चली हैं। तो ये आता ज्योग्राफिकल लैंग्वेजेस में आता है और हम सबसे पहले देखेंगे, स्टेट वाइज भी चलेंगे, पर पहले देख लेते हैं कि ट्राइब्स का रीजन क्या होता है। ये भी आपको पता होना चाहिए, ट्राइब्स के रीजन क्या होते हैं। ट्राइब्स रीजन की बात करेंगे या जनजातीय क्षेत्रों के। टोटल इंडिया में कई सारे जनजातीय क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। बहुत सारे ऐसी जनजातियाँ हैं जहाँ पर जाने में रोक लगी हुई है। पूरी तरह से इंडियन गवर्नमेंट क्या करती है, ट्राइबल जोन घोषित कर दिया है कि उसके बाहर अब आप नहीं जा सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे रीजन हैं। पहला रीजन कि इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट रीजंस की बात स्टेट वाइज भी चलेंगे बेटा, बिल्कुल परेशान मत होइएगा, एक एक क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। सबसे पहला है द हिमालयन रीजन की बात करेंगे। सबसे पहला है हमारा द हिमालयन रीजन के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बेटा? द हिमालयन रीजन, या इसे जाना जाता है हिमालयी क्षेत्र के नाम से। किस नाम से जानते हैं इसे? हिमालयी क्षेत्र के नाम से जाना जाता है।
अब हिमालय क्षेत्र में बहुत सारे रीजन्स आते हैं, आपको ज्योग्राफिकल वे में पता होगा। कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय, सिक्किम हिमालय, ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, पूरे हिमालय की tribes यहां रहती हैं। तो पहला रीजन जो ट्राइबल का बना वो कौन सा बनता है? हिमालय रीजन। दूसरा होता है मिडिल India रीजन। दूसरा जो रीजन है पर्टिकुलर याद रखेंगे, इसे जाना जाता है मिडिल India रीजन के नाम से। मिडिल India रीजन आपको मैप की मदद से भी देखेंगे, या इसे जाना जाता है मध्य भारत क्षेत्र। अब आपको पता होगा कि मैक्सिमम जो tribes हैं, almost 55% of the tribe that is founded on this area, approximate 55% of the tribe, मतलब लगभग कितने प्रतिशत? लगभग 55 प्रतिशत, लगभग 55 प्रतिशत जनजातियां इसमें पाई जाती हैं। कितनी जनजातियां बेटा? पूछा गया क्वेश्चन है कि मैक्सिमम ट्राइब कहां पाई जाती हैं। बिल्कुल याद रखिएगा, ट्राइब है basically divisions. The first division that is Himalayan division, हम बताएंगे आपको कौन कौन सी हैं। दूसरा मिडिल ईस्ट, इसमें अप्रॉक्स कितने प्रतिशत ट्राइबल रीजन है बेटा? Approx 55% of total tribe here is founded and it is a maximum that is founded on this region. ये सबसे ज्यादा का क्षेत्र है जिसे जाना जाता है मध्य भारत क्षेत्र के नाम से। किस नाम से जाना जाता है? मध्य भारत क्षेत्र, अप्रॉक्स 55। इसके बाद वेस्टर्न India रीजन, मिडिल के बाद तीसरा पार्ट होता है जिसे जाना जाता है वेस्टर्न India रीजन, या इसे जानते हैं वेस्टर्न इन द सेंस क्या मतलब हुआ? पश्चिमी। वेस्टर्न को जाना जाता है किस नाम से? पश्चिमी भारत क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र बन गया बेटा? पश्चिमी भारत क्षेत्र। ये भी आपके एग्जामिनेशन के लिए जरूरी है कि वेस्टर्न में कौन-कौन से पार्ट बनते हैं, कौन-कौन से ट्राइब हैं। आपको भी पता होगा कर, वेस्टर्न में पूरी तरह से रीजन्स क्या हैं, डिवाइडेड रहते हैं। और इसके बाद साउथ India रीजन, इसके बाद तीन यहां हो गए। चौथा होता है हमारा पर्टिकुलर याद रखिएगा, that is much more important, south India region. कौन सा बन गया बेटा? साउथ India, या इसे जाना जाता है दक्षिण भारत के नाम से। किस नाम से जाना गया बेटा? दक्षिण भारत के नाम से। तो टोटल ट्राइबल के बारे में हमने आपको डिस्कस करके बताया। दूसरा कौन सा बना हमारा? दक्षिण भारत का क्षेत्र। और जो लास्ट होता है but not the least, that is island region. पहला आइलैंड रीजन। आइलैंड का मतलब क्या हुआ कि जितने भी हमारे द्वीपीय क्षेत्र हैं वहां भी जनजातियां रहती हैं। जनजातियां होती क्या हैं? जिनका दैनिक जीवन से पर्टिकुलर मिसकम्युनिकेशन होता है, मतलब एक स्पेसिफिक ट्राइब है जो आपके।
पॉपुलेशन और टोपोग्राफी से उतना ज्यादा संबंध नहीं रखती। There are the five revision that is divided on this. कौन कौन से हैं? Himalayan region, island region, middle region, western region, southern region. कौन कौन सा क्षेत्र है एक बार मैप की मदद से अगर आप देखें, अगर हम मैप की मदद से चलें तो आपको क्लियर रखना है, if suppose that this is a portion of the India, अगर आप पर्टिकुलर ट्राइबल रीजन में गए या मैप की मदद से मैं आपको बता देता हूं कि पूरे के पूरे India के अलग-अलग क्षेत्रों में डिवाइड किया गया। ये पूरा सिनेरियो है आपका। डायरेक्शन के हिसाब से इसे north region, south region, eastern region, western region और हर जगह पे, और ये पूरा का पूरा क्या होता है, मिड रीजन। इसके बाद आपका कौन सा रीजन बनता है, आइलैंड वाले रीजन भी बनते हैं, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, इस प्रकार से हुआ। अब हर क्षेत्र में अपनी अलग-अलग पहचान है। कुछ स्पेसिफिक ट्राइब को देखते हैं। सबसे पहले मान लीजिए चर्चा करते हैं आइलैंड रीजन के बारे में। आइलैंड में कौन-कौन से पाए जाते हैं? आइलैंड रीजन या इसे जाना जाता है, बिल्कुल याद रखिएगा, द्वीपीय क्षेत्र। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए है ये पार्ट। एग्जाम में 100% क्वेश्चन यहां से बन रहे हैं। एसएससी जीडी में 100% बनने के क्वेश्चन, क्योंकि दिल्ली पुलिस में क्वेश्चन यहां से टॉपिक से बने हैं और ये आपके लिए टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। The most important that is island region of the tribe. जनजातियां ऐसी हैं जो आपकी कहां पाई जाती हों, द्वीपीय क्षेत्रों में या आइलैंड रीजन में। कौन-कौन सी जनजातियां हैं, स्टेट वाइज बाद में चलेंगे। नाम है उनका ओंगीज, पहली ट्राइब है यहाँ पे, याद रखिएगा, नाम नाम याद रखिएगा। ट्राइब है पर्टिकुलर कौन सी, ओंगीज। ट्राइब बन गई ओंगीज। स्टेट वाइज भी चलेंगे, बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। दूसरा होता है Jarawas, the second tribe is the Jarawas. बिल्कुल नाम से स्पष्ट रखिएगा, यह आइलैंड में पाई जाने वाली ट्राइब है। पहले ओंगेज, दूसरी जारवाज, तीसरी the great Andaman North Sentinelese, the great Andaman North, the great Andaman tribe पाई जाती है, द ग्रेट अंडमान, बिल्कुल याद रखिएगा। ये सब क्षेत्र हैं। अब हम स्टेट वाइज चर्चा करेंगे। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए India में जो पूरे के पूरे ट्राइबल एरिया है उसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया, that is basically divided on five parts. First one that is known as the Himalayan region, second one is the island region, third one is the middle region, middle India region, fourth one that is western region and fifth one is the south India region. दक्षिण भारत में भी बहुत सारी जनजातियां पाई गईं। अब हम स्टेट वाइज चलेंगे बेटा, बिल्कुल याद रखिएगा। यहां तक कोई डाउट्स है आपके एक बार कमेंट करके बता दीजिए, क्लियर जल्दी से। Very good, very good, Very good, no no no, very good. चलिए शुरू करते हैं। स्टेट वाइज हम चर्चा करेंगे कौन कौन सी ट्राइब पाई जाती हैं सबसे ज्यादा। टोटल जितने भी स्टेट, मैक्सिमम स्टेट आपको नहीं करना है। पॉपुलेशन की बात की जाए तो 12 लाख अप्रोक्सीमेशन टोटल 2011 सेंसस के अनुसार यदि बात की जाए तो scheduled tribe approximately 8.6% of is the total population. 97% of rural area, 10% lives in the cities. इनकी भी चर्चा करेंगे। कुछ राज्यों की हम बात करते हैं जहां से क्वेश्चन खूब बना है, तो इसमें से सबसे ज्यादा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से शुरू करते हैं। अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन सी ट्राइब पाई जाती है? इसमें है मोनपा ट्राइब, मोनपा फेस्टिवल भी था। डफला ट्राइब, डफला की पहाड़ियों में, मिशिमी पहाड़ियां, मिशपी में, इडियू, टगीना, ये सब रहती हैं। तो पहला स्टेट है हमारा, बिल्कुल याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश। बिल्कुल याद रखिएगा, the state name is the Arunachal Pradesh. कौन से स्टेट की बात करेंगे बेटा? अरुणाचल की, बिल्कुल याद रखिएगा, that is much more important, Arunachal Pradesh. अब अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन सी ट्राइब है बेटा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। सबसे पहले ट्राइब की हम बात करेंगे, that known is the Dafla, Dafla tribe. Maximum पहाड़ियां आपकी जो पहाड़ियां हैं, हिल स्टेशन है, वहीं पर स्थित है। तो अरुणाचल प्रदेश में पहली ट्राइब कौन सी आ गई? डफला। अरुणाचल प्रदेश में कौन सी ट्राइब आ गई? डफला, बिल्कुल याद रखिएगा। कौन सी ट्राइब आई? डफला। दूसरी है सेंगपो, सेंगपो, दूसरी ट्राइब है सेंगपो, बिल्कुल याद रखिएगा, सेंगपो ट्राइब, सेंगपो ट्राइब। तीसरी ट्राइब होती है मिशिमी। डफला ट्राइब कई बार एग्जाम में पूछी गई, that is Arunachal Pradesh. Second one is the Singpho, third one is the Mishmi, बिल्कुल याद रखिएगा, that is Mishmi, very important for your examination, that is known as the Mishmi tribe. कौन सी बन गई बेटा? मिशमी। अरुणाचल प्रदेश में पहली कौन सी आई जल्दी से बता दीजिए? डफला। पहली कौन सी आ गई बेटा? डफला। दूसरी कौन सी आ गई जल्दी से क्लियर कर दीजिए पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। एक बार बता दीजिए यहां तक कोई डाउट्स आपको। अरुणाचल प्रदेश में पहली कौन सी बन गई? डफला। दूसरी कौन सी बन गई? सिंगपो। तीसरी कौन सी बन गई? मिशिमी। इसके बाद होता है वांचू और मोनपा, वांचू और मोनपा, बिल्कुल याद रखिएगा, that is much more important for your examination, that is Wancho and Monpa. Monpa festival भी होता है, मोनपा फेस्टिवल भी है, मोनपा ट्राइब द्वारा किया जाता है, तो दैट इज मच मोर। तो डफला कई बार एग्जामिनेशन में पूछा गया अरुणाचल प्रदेश में, इंपॉर्टेंट याद रखेंगे, डफला, शेंगपो, मिशमी, वांचू और मोनपा। मोनपा फेस्टिवल भी मनाया जाता है, बिल्कुल याद रहेगा। एक बार क्विक रिवीजन कर लीजिए अरुणाचल प्रदेश का मेरे साथ। पहला अरुणाचल प्रदेश में कौन सा देखा? डफला। पहली ट्राइब कौन सी आई? डफला। दूसरी ट्राइब कौन सी आई? शेंगपो। तीसरी ट्राइब कौन सी आई? मिशमी। चौथी ट्राइब कौन सी आई? वांचू। पांचवी ट्राइब कौन सी आई? मोनपा। याद रहेगा। हाँ या ना? वेरी गुड, वेरी गुड, बिल्कुल याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले राज्य में चलेंगे। अगला राज्य है असम। असम में बहुत सारी हैं, जैसे चकमा, दिमसा, गारो, खासी। गारो खासी ये आपको क्लियर रहेगा क्योंकि वहां पे पहाड़ियां हैं। बोरो, बोरो कचरी, मिरी, दिमसा। तो यहां पे काफी इंपॉर्टेंट है गारोस, खासी, बोडो। असम की बात की जाए तो काफी इंपॉर्टेंट है। असम में काफी इंपॉर्टेंट ट्राइबल एरिया बनता है। पहला बनता है यहां पे गारोज, पहली ट्राइब है यहां पे, याद रखिएगा गारो। अब आपको भी पता है गारो खासी की जयंतियां तीन पहाड़ियां हैं जहां पे दुनिया में सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान मासिनराम और चेरापूंजी, यहीं पर आधा धुंध बारिश कराता है। अप्रॉक्सीमेटली 1100 सेंटीमीटर, 1100 सेंटीमीटर वर्षा होती है। अब आपको क्लियर रहेगा मैक्सिमम रेनफॉल जब यहां हो रहा है तो कहानी ही यहां रहती है। The most important tribe that name is the Garos. दूसरी ट्राइब जो होती है गारो के बाद, बिल्कुल याद रखिएगा खासी। वो खांसी वो नहीं है, बिल्कुल याद रखिएगा ट्राइब वाली खांसी है। तो पर्टिकुलर कौन सी खांसी आ गई, कौन सी ट्राइब आई? गारो। गारो के बाद खासी। इसी खुशी में अरुणाचल प्रदेश की एक बार देख लीजिए। अरुणाचल प्रदेश में कौन सी बनी थी बेटा? डफला। दूसरी संगपो, तीसरी मिसमी, चौथी वांचू, पांचवी बनी मोनपा। मोनपा फेस्टिवल भी मनाया जाता है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट बनेगा ये आपके एग्जामिनेशन के लिए, बिल्कुल याद रखिएगा, that is much more important. दूसरा जो क्वेश्चन बना असम, असम में कौन सी बन गई? गारो खासी। दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए, गारो खासी क्लियर रहेगा, गारो खासी। अब होता क्या है, असम में एक ट्राइब पाई जाती है जो गर्मी के समय पे जब बहुत ज्यादा पवनें चलती हैं, उत्तर भारत में उसे लू कहा जाता है, नॉर्थ ईस्ट में नॉर्वेस्टर के नाम से जाना जाता है, महाराष्ट्र में मैंगोसोवर्स के नाम से जाना जाता है। वैसे ही वर्षा जब असम में पर्टिकुलर पवनें चलती हैं तो उसे बोडो चिल्ला कहा जाता है। तो एक ट्राइब है, उस ट्राइब का नाम है बोरो। कौन सी ट्राइब है? बोरो ट्राइब। कौन सी ट्राइब है? बोरो। बोरो क्या करती है? चिल्ला चिल्ला के आवाज करती है, इसलिए पवन का नाम हो गया बोडो चिल्ला। तो पर्टिकुलर ट्राइब कौन सी आ गई? बोरो। कौन सी ट्राइब आ गई? बोरो। बिल्कुल याद रखिएगा। तो गारो, खासी, बोडो तीनों याद रहेंगी, गारो, खासी और बोडो, क्लियर रहेगा। इसके बाद है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चकमा ट्राइब का नाम है चकमा, असम में पाई जाती है चकमा ट्राइब।
बिल्कुल क्लियर रखिएगा, that is four tribe founded on Assam. Assam में कितनी बन गई? चार। बिल्कुल याद रखिएगा, असम में कितनी ट्राइब है आपके लिए? चार ट्राइब हैं, चारों याद रखिएगा। कौन कौन सी? गारो खासी सर हमेशा याद रहेगा। बोले क्यों याद रहेगा? क्योंकि यहाँ तो ट्राइबल है, ये हिल स्टेशन पर्टिकुलर पहाड़ियां भी स्थित है, इसलिए याद रहेगा sir. Okay very good. Then Garo Khasi के बाद बोडो चिल्ला चिल्ला के आवाज निकालते हैं, इसलिए बन गया बोडो चिल्ला, बोडो। और उसके बाद कौन सी ट्राइब बन गई? चकमा। अरुणाचल प्रदेश में कौन कौन सी आ गई जल्दी से क्लियर कर लेंगे। अरुणाचल प्रदेश में डफला, सिंगपो, मिसमी, वांचू, मोनपा। असम में गारो, खासी, बोडो, चकमा। गारो, खासी, बोडो, चकमा याद रहेगा, गारो, खासी, बोडो, चकमा। आपको सबसे बड़ी बात बता दूं, इसके जस्ट बाद आपको पर्टिकुलर डेली क्वेश्चन भी मिलेगा, पीडीएफ के बाद क्वेश्चंस भी आपके पास अवेलेबल रहेंगे। That is much more important for your examination, आपके लिए काफी जरूरी रहेंगे ये। क्लियर है? अगले में बढ़ते हैं। फिर इसके बाद गारो, खासी, बोडो, चकमा के बाद अगले राज्य में बढ़ेंगे। दोनों राज्य क्लियर हैं। मोनपा ट्राइब कहां होती है जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, मोनपा ट्राइब कहां है? Very good, Arunachal Pradesh, very good very good very good. अगले राज्य में चलते हैं। अगला राज्य काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, यहां काफी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अगला राज्य है, चलते हैं पटना में, तो बिहार। अगली ट्राइब कहां से चलेगी? बिहार से। बिहार की राजधानी है पटना। और विवादास्पद बयान के लिए मुख्यमंत्री जी अभी न्यूज पे थे, काफी ज्यादा पॉपुलेशन के ऊपर कुछ अनाप शनाप शब्दों में उन्होंने कह दिया था, बट वो ठीक है, वीडियो वायरल था, वो उनका पॉलिटिकल है, वो अपने हिसाब से देख लेंगे। हमें उनके मुख्यमंत्री का नाम याद रखना है, that CM name is the Bihar, that name is the Nitish Kumar. And who is the current governor of the Bihar? जल्दी से हमें जवाब दे दीजिए कमेंट सेक्शन में, who is the current governor of the Bihar? Bihar के गवर्नर कौन है? जल्दी से, एक नंबर का एग्जामिनेशन में आ जाता है, जल्दी करिएगा। Very good very good. Bihar governor, Bihar के वर्तमान गवर्नर कौन है? जल्दी से। अरे जो आपके पहले राष्ट्रपति बने थे उन्हीं के नाम से बने हैं, Rajendra Arlekar. Which is the, what is the name of that? Rajendra Arlekar. And the मुख्यमंत्री CM name is the Nitish Kumar and the governor is the Rajendra Arlekar. Bihar में गए तो बिहार में कौन कौन सी जाति पाई जाती है? ट्राइब, पहली ट्राइब है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन आया, लोग हंसते भी हैं। ये वेब सीरीज भी बनी है अभी, ये वेब सीरीज भी बनी है। मैं ये नहीं कहूंगा कि बिहार से ही है, पर्टिकुलर इस वेब सीरीज का नाम था असुर। तो ट्राइब कौन सी बन गई पर्टिकुलर? असुर ट्राइब। कहाँ है? बिहार में। बिहार में ट्राइब कौन सी आ गई? असुर। दूसरी ट्राइब होती है बैगा, ज्यादा नहीं पाई जाती लेकिन पाई तो जाती ही है बेटा, बैगा। दूसरी ट्राइब कौन सी है? बैगा। पहली ट्राइब कौन सी बन गई? असुर। बता दीजिएगा बोडो कहाँ की ट्राइब है, जल्दी से क्लियर कर दीजिए। बोडो चिल्ला चिल्ला के असम में हल्ला करते हैं, इसलिए बन गया बोडो चिल्ला, तो हो गई असम। वेरी गुड। तो बिहार में कौन सी आई? पहली असुर आई, दूसरी कौन सी आई? बैगा। पहली असुर आई, दूसरी कौन सी आई? बैगा। दोनों याद रहेगा। Very good very good very good. एक बार मोनपा बता दीजिएगा। वेरी गुड, बहुत अच्छी।
अगला है गोंड, गोंड भी यहीं पाया जाता है। खरावर, संथाला, थारू, गोंड, परहिया, संथाला, गोंड, संथाला और थारू, गोंड, संथाला और तारू। अगला याद रखिएगा गोंड, सबसे ज्यादा गोंड तो अलग पाई गई है। फिर संथाला, संथाला झारखंड ट्राइब में, और फिर इसके बाद क्या है? असुर, बैगा, गोंड, संथाला और थारू ट्राइब। कौन सी ट्राइब है बेटा? थारू ट्राइब। बिल्कुल याद रखिएगा, बहुत क्वेश्चन पूछा गया। असुर जनजाति कहाँ की है? बिहार की। संथाला ट्राइब कहाँ की है? पर्टिकुलर आपके बिहार की। गोंड भारत में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली जो ट्राइब है गोंड, दूसरे पे भील बैगा पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश के बारे में भी चलेंगे, लेकिन पहले हमें तीन राज्यों का जल्दी से क्विक रिवीजन करना है बेटा, एक बार नोट डाउन भी करना है। अरुणाचल प्रदेश में कौन सा बना? डफला, सिंगपो, मिशिमी, वांगचू, मोनपा। असम में गारो, खासी, बोडो, चकमा। बिहार में असुर, बैगा, गोंड, संथाला, थारू। वेरी गुड, जल्दी से एक बार बता दीजिए, क्लियर है? लिख लिया यहाँ पर बंजारा, बिहार में बंजारा भी पाई जाती है। राजस्थान के वैसे ओरिजिन टाउन है, लेकिन कहीं कहीं स्थानों पर यह खाना बदोश जीवन व्यतीत करते हैं। The tribe name is the Banjara. The tribe name is the Banjara that is also associated with Bihar. The tribe name is Banjara is also associated with Bihar. Bihar का क्लियर हो गया, क्लियर। अगला जो राज्य है मध्य प्रदेश से अलग हुआ 2000 में और यहां पर कहानी बनी। अगला राज्य है, आपको याद रहेगा, रिसेंट इलेक्शन भी हुआ है इसलिए जरूरी है। राज्य का क्या नाम है सर? राज्य का नाम है Chhattisgarh. What is the name of that state that have conducted on the only two. यहां पर इस बार के पांच राज्यों के चुनाव में केवल द्विवर्षीय या दो बार में चुनाव हुआ, बाकी सब राज्यों में एक बार में सिंगल इलेक्शन कराया गया है। लेकिन यहां पर दो बारों में चुनाव कराया क्योंकि नक्सलाइट एरिया है। तो छत्तीसगढ़ की ट्राइब का नाम है अगरिया। कौन सी है? बिल्कुल याद रखिएगा, अगरिया ट्राइब। कौन सी ट्राइब आई बेटा? अगरिया। गोंड बैगा अलग थी, ये ट्राइब है अगरिया। इनके प्रमुख देव होते हैं लोहा देव। ये लोहे के बर्तन बनाते हैं और लोहे के बर्तन में ही सेवन करते हैं मांस का। अगरिया का प्रमुख देवता होता है लोहा देव, बिल्कुल याद रखिएगा। लोहे के बर्तन में पूजा करते हैं, लोहे को ही अपना सब कुछ मानते हैं। छत्तीसगढ़ में पहली ट्राइब बनी अगरिया। दूसरी ट्राइब है भटरा, दूसरी ट्राइब है भटरा। इसके नाम पे वहां पे पूरा इलाका भाटापारा है, भटरा, भटरा, भटरा ट्राइब भी है। अगरिया और भटरा दोनों ट्राइब याद रखिएगा छत्तीसगढ़ की। वेरी गुड।
तीसरी ट्राइब पाई जाती है यहाँ पे नगाशिया, सावर, हलबा। गोंड यहाँ भी है, लेकिन सबसे ज्यादा अगरिया, दूसरे नंबर पे भटरा, तीसरे नंबर पे पाया जाता है यहाँ पर याद रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट मावशी या खोंड या बीर, ये भी जनजातियां होती हैं। हलवा ट्राइब और सावर ट्राइब। हलवा, हलबा है बेटा, हलवा नहीं है, हलबा। और तीसरे नंबर पे होती है सावर ट्राइब, बिल्कुल याद रखेंगे। The tribe name is the Sawar. What is the name of that tribe? That is Sawar. तो छत्तीसगढ़ में कौन कौन सी आ गई बेटा? अगरिया, भटरा, हलवा और सावर। जल्दी से क्लियर कर लीजिएगा इन ट्राइब को, दो मिनट है आपके पास। एक बार क्विक रिवीजन कर लीजिए अरुणाचल प्रदेश के बिहाफ पर पूरी चीजें, जल्दी से क्विक रिवीजन।
कौन से स्टेट की बात कर रहे हैं? जल्दी से याद हो गया होगा, उम्मीद है आपको। अरुणाचल प्रदेश में डफला, सिंगपो, मिशमी, वांचू, मोनपा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। क्लियर है? इनमें से हम आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट भी बता देंगे एग्जाम के लिए। केवल अरुणाचल प्रदेश में अपतानी, अपतानी एक और ट्राइब याद रखेंगे जो रिसेंटली एग्जामिनेशन में पूछी गई थी। अरुणाचल प्रदेश में अपतानी, ये वो है जो मोस्ट प्रोबेबली आई है, अपतानी अरुणाचल प्रदेश में अपतानी ट्राइब, बिल्कुल याद रखिएगा, कई बार इंपॉर्टेंट है। कौन सी ट्राइब बन गई बेटा? अपतानी, बिल्कुल याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश में बन गई कौन सी? अपतानी, वेरी गुड। दूसरा डफला, सांगपो, मिसमी, वांचू, मोनपा, वेरी गुड। नेक्स्ट गए हम असम। असम में कौन कौन सी है जल्दी से बता दीजिए। गारो, हाँ सर बिल्कुल गारो है। दूसरी गारो के बाद बता दीजिए असम में कौन सी बनी? सर गारो खासी तो पूरी पहाड़ियां ही हैं, उसी में गारो, खासी, बोरो, चकमा और मिकिर। इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे मिकिर ट्राइब है। कौन सी ट्राइब है बेटा? मिकिर, बिल्कुल याद रखेंगे। एक एक ट्राइब जो येलो कलर से लिख रहा हूं इसको जरूर याद रखना है। The tribe name is the Mikir. Garo, Khasi, Boro, Chakma, Mikir. Bodo, Bodo वही है जो चिल्लाती है। अगला है बिहार। बिहार में ट्राइब देख लीजिए, असुर, बैगा, असुर, बैगा, गोंड, असुर, Baiga, Gond. Very good, very good, very good. कौन से? मिकिर, मिकिर ट्राइब जो है असम में है। वेरी गुड, क्वेश्चन आ चुका है आपका एसएससी सीजीएल में। हाँ हाँ वेरी गुड, ठीक है, वेरी गुड। अगला तो छत्तीसगढ़ आपका क्लियर हो गया था। अगले राज्यों में बढ़ रहे हैं। अगला राज्य है हमारा गोवा। गोवा से वैसे पूछा नहीं जाता है, लेकिन कभी यदि पूछा जाएगा तो सिद्धि और सिद्धि ट्राइब है और धोदिया ट्राइब है। गोवा में याद रखेंगे सिद्धि और धोदिया, गोवा में याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है सिद्धि ट्राइब, कई बार पूछा गया है। सिद्धि कौन सी ट्राइब है? सिद्धि, एक ही याद रखेंगे गोवा में सिद्धि ट्राइब। गोवा में कौन सी बन गई? सिद्धि, बिल्कुल याद रखेंगे गोवा में सिद्धि ट्राइब। Very good. गुजरात में, गुजरात में भी बहुत सारी ट्राइब है, लेकिन इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है भील, और दूसरे नंबर पे होता है यहाँ पे डुबला, पटेलिया, गामता, धोदिया। तो गुजरात में याद रखेंगे भील। गुजरात की जो कई बार पूछी गई ट्राइब है that is Bhil. Bhil tribe पाई जाती है। और दूसरे नंबर पे पटेलिया, गुजरात में। गुजरात में याद रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, गुजरात में पाई जाती है भील। कौन सी ट्राइब है? भील ट्राइब। और दूसरे नंबर पे होता है पटेलिया, बिल्कुल याद रखिएगा पटेलिया ट्राइब। कौन सी ट्राइब है? पटेलिया, बिल्कुल याद रखिएगा, भील और पटेलिया दो ट्राइब यहाँ बनती हैं। कौन कौन सी? भील और पटेलिया। कौन कौन सी ट्राइब बन गई? भील और पटेलिया। गोवा में सिद्दी, गोवा में कौन सी ट्राइब बनी? सिद्दी। गोवा में कौन सी? सिद्दी। छत्तीसगढ़ में अगरिया, भटरा, हलबा, शावर। वेरी गुड। अगले राज्यों में बढ़ते हैं। अगला राज्य सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो मैक्सिमम स्टेट में वहां पे पाई जाती हैं, अगली जो ट्राइब है गुज्जर। गुज्जर पाई जाती है जम्मू कश्मीर में। और बाल्टी, बाल्टी और गुज्जर जम्मू कश्मीर में है। जे एंड के याद रखिएगा, गुज्जर कुछ क्षेत्रों में है। दूसरे नंबर पे है बाल्टी। दूसरे नंबर पे ट्राइब होती है कौन सी? बाल्टी। तो गुज्जर और बाल्टी दोनों याद रखिएगा। वेरी गुड। इनसे क्वेश्चन बहुत कम आया है, जो क्वेश्चन आया वो मैंने आपको। अगला झारखंड से बहुत क्वेश्चन पूछा गया। अगला जो राज्य है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट झारखंड। झारखंड में पाई जाती है मुंडा, मुंडा, गोंड, भूमिजी, कोल और लोहा, लोहरा। कौन कौन सी सबसे ज्यादा है झारखंड में? मुंडा। मुंडा के बाद है संथाला, संथाला के बाद है कोल। झारखंड बहुत ज्यादा पूछा गया है। एक याद रखना है तो एक भी याद रखिएगा। पर्टिकुलर हम बात कर रहे हैं कौन से राज्य की? झारखंड की। और झारखंड में कौन सी बन गई? वेरी गुड, पहली जाति है यहाँ मुंडा। कौन सी ट्राइब बनी है बेटा? याद रखिएगा मुंडा। ट्राइब कौन सी? मुंडा। दूसरे नंबर पे कौन सी ट्राइब पाई जाती है? कोल। मुंडा, कोल। तीसरे नंबर पे संथाला। वेरी गुड, काफी इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन झारखंड में मुंडा, इसी के नाम पे बना है बिरसा मुंडा। आदिवासी जनजाति दिवस भी मनाया जाता है। तो हमें नहीं याद रखना, हमें याद रखना मुंडा ट्राइब कहाँ की है, सबसे बन जाएगा झारखंड। कोल ट्राइब, संथाला ट्राइब, कोल भी यहीं, संथाला बिहार और ये दूसरे दोनों क्षेत्रों में पाई गई। वेरी गुड, जल्दी से जवाब दे दीजिए, कोई दिक्कत यहाँ? लोहासुर, अगरिया, ये पूरा कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हुआ था। लोहासुर, अगरिया कहाँ पाई गई थी?
अगला है नीलगिरी पहाड़ियां या कर्नाटक में पाया जाता है। कर्नाटक में इरुलिगा, मेडा, सोलीगुरु कर्नाटक में इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। केरला में है जो दक्षिण भारत के पूरी होती हैं ट्राइब, वहां पे टोडा ट्राइब पाई जाती है। अध्ययन केरला कर्नाटक में पाया जाता है। अध्ययन कर्नाटक में, साउथ इंडिया के राज्य हैं कर्नाटक, कर्नाटक में पाया जाता है। ट्राइब है अध्ययन, बिल्कुल याद रखिएगा। जब tribe name is the Adyan, कौन सी ट्राइब बन गई? अध्ययन ट्राइब, अध्ययन, अध्ययन ट्राइब कर्नाटक में। दूसरी बनती है यहां पर कोरगा या इरुलिगा, इरुलिगा ट्राइब और सोलीगारू, इरुलिगा, इरुलुगा, इरिलुगा, इरिलुगा ट्राइब, बिल्कुल याद रखेगा। दोनों ट्राइब यहाँ की है। केरल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, केरल इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बिल्कुल याद रखिएगा। The most important name is the Madhya Pradesh. Maximum tribe यहीं पे है आपकी। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी ट्राइब जो है बैगा, भील, बैगा, भील, प्रधान, शहरिया, गोंड। तो यहां पे सहरिया ट्राइब, बैगा ट्राइब और सह कोल टाइप, बैगा, भील, गोंड, सहरिया। कौन कौन सी है? बैगा, भील, इसके बाद सहरिया ट्राइब। ये राजस्थान का जो इलाका लगता है वहां पर पर्टिकुलर भिंड, मुरैना, इन क्षेत्रों में पाई जाने वाली ट्राइब कौन सी? सहरिया ट्राइब। अगली ट्राइब जो है कोल ट्राइब, कोल भी पाई जाती है। और इसके बाद कुछ क्षेत्रों में पाया जाता है गोंड ट्राइब। कौन सी ट्राइब है बेटा? गोंड। तो मध्य प्रदेश को याद रखिएगा, बहुत ज्यादा ट्राइबल स्टेट है ये। सबसे ज्यादा रीजन पे बैगा, गोंड, भील, सहरिया आपके जो राजस्थान के साथ बाउंड्री शेयर करता है वहां पर पाई जाती है। पूरा का पूरा वहां पे सिस्टम के साथ में ये पूरे क्या होते हैं, बनते हैं, उसी के बिहाफ पर चीजें चलती हैं। तो मध्य प्रदेश में कौन सा बन गया? बैगा, भील, शहरिया, कोल, गोंड। बिल्कुल याद रहेगा कौन कौन सी ट्राइब बनी? बैगा, भील, शहरिया, कोल और गोंड। ये ट्राइब आपके लिए बनती हैं, मच मोर इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन। कर्नाटका में अध्ययन और इरलुगा, अध्ययन और इरलुगा। झारखंड में मुंडा, कोल, संथाला, मुंडा, कोल और संथाला। जम्मू कश्मीर में गुज्जर और बाल्टी, गुज्जर और बाल्टी, बिल्कुल याद रहेगा, श्योर है। मध्य प्रदेश एक बार और पढ़ लीजिए, काफी कुछ इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए बनेगा। बहुत ज्यादा क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं। Very good, very good, very good.
मणिपुर में, मणिपुर में पाया जाता है। मणिपुर पूछा जाए तो Naga tribe, Mao tribe, Monsang tribe, Naga, Mao और मोनसांग, नागा, माओ और मोनसांग ट्राइब कहाँ की है बेटा? मणिपुर की। अगला है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसे जाना जाता है किस नाम से? मणिपुर। मणिपुर में ट्राइब कौन सी है? नागा। कौन सी ट्राइब बनती है? नागा, बिल्कुल याद रखिएगा। दूसरा है नागा, नागालैंड ना लगा दीजिएगा, नागालैंड में भी है लेकिन यहां भी पाई जाती है। उसके बाद है मोनसांग और मयो, मयो ट्राइब, मोनसांग। हम वही करा रहे हैं जो जरूरी है। Very good, much more important, Meo और नागा ट्राइब, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट। तो एक बार मध्य प्रदेश जल्दी से पढ़ लीजिए। मध्य प्रदेश में कौन कौन सी है? बैगा, भील, शहरिया, कोल, गोंड। कई बार पूछा जाएगा सहरिया ट्राइबल रीजन है, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, इस वाले क्षेत्र में पाई जाती है। तंत्र मंत्र की विद्या के लिए भील। अगरिया ट्राइब लोहासुर, लोहा को देवता मानती थी, बिल्कुल याद रखिएगा। काफी कुछ इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए बनता है। टोटल कितने हो गए एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। सबसे पहले हमने शुरू किया था कि जो ट्राइबल हैं वो कितने प्रकार की थी, तो हमने बताया टोटल पांच क्षेत्रों में जनजातियों को विभाजित किया गया था। सबसे पहला हिमालयन क्षेत्र, द्वी-, फिर द्वीपीय क्षेत्र, मध्य भारत क्षेत्र, पश्चिमी भारत और दक्षिण भारत का क्षेत्र। ये सब सिनेरियो बना। सबसे पहले बना आइलैंड रीजन में ओंगोज, जारवास और ग्रेट अंडमान। अरुणाचल प्रदेश में हमने बात करी अपतानी, पहले ट्राइब बनी थी कौन सी? अपतानी। जल्दी से क्विक रिवीजन ले लीजिए। मेघालय में वही चकमा और गारो पाई जाती है। मिजोरम, मेघालय सबकी वही कहानी है। उड़ीसा इंपॉर्टेंट है, संगथा, जितने भी ईस्टर्न स्टेट है वहां के सबके याद रखिएगा। उड़ीसा की बात करेंगे, उड़ीसा भी ट्राइबल स्टेट है, आदिवासी हैं। संथाला, बतुद्धी, गोंड, किसान, कोल्हा, कोरा, कोया, मुंडा, परोजा, शौरा, ये सब जनजातियां पाई गईं। इसमें से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मच मोर इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए उड़ीसा से बनती है।
ओरानो जो ट्राइबल वाले हैं, पारादीप आइलैंड के पास पाई जाती है, ओरा, ओराओ और ओराउनस, खारिया, माट्या। असम में गारो, खासी, बोडो, चकमा, मिकरी। बिहार में असुर, बैगा, गोंड, संथाला, थौर और बंजारा। इसके बाद छत्तीसगढ़ में अगरिया, भटरा, हलवा, सावर। गो, गोवा में सिद्धि, गुजरात में भील और पटेलिया, जम्मू कश्मीर में गुज्जर और बाल्टी, झारखंड में मुंडा, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछेगा मुंडा, कोल और संथाला। कर्नाटक में अध्ययन और इरेलुगा, एमपी में बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोड़, बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोड़। मणिपुर में है नागा, म्यो, मोनसोंग। इसके क्वेश्चन भी कराऊंगा, जो multiple choice question previous year SSC में पूछे गए उनकी भी चर्चा होगी। अगला राज्य मणिपुर के बाद हम बढ़ेंगे उड़ीसा। उड़ीसा में कौन कौन से ट्राइब है? भूमिजी, ओरनोज और खारिया। बहुत ज्यादा ट्राइब हैं, लेकिन उनमें से भी हमें सेलेक्टेड पढ़ना है। उड़ीसा में ट्राइब है हमारी, बिल्कुल याद रखिएगा, मच मोर इंपॉर्टेंट। पहले ट्राइब है खारिया। खारिया कौन सी जनजाति आ गई? खारिया जनजाति, बिल्कुल याद रखिएगा। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर बनी है और माननीय प्रधानमंत्री राष्ट्रपति जी यहीं से बनी। और नाव कौन सी राशि है? उर्नौस, पर्टिकुलर याद रखिएगा। इनका रीजन कई बार पूछा गया, बिल्कुल याद रखिएगा। ट्राइब कौन सी बनी है? बन गई है उराव। ये ट्राइब कौन सी है? उराव जनजाति, याद रखिएगा। खतरनाक जनजातियों में से एक आती है उराव जनजाति। ये कहाँ पाई जाती है? उड़ीसा वाले ट्राइबल एरिया में। फिर होता है भूमिजी, और भूमिजी के बाद होता है पर्टिकुलर लोधा, साभर, कोरा। पर लिखना सब नहीं है, लोधा लिख लेंगे, भूमिजी लिख लेंगे, लोधा और भूमिजी। लोधा अलग है, लोधी अलग है, और भूमिजी।
बिल्कुल याद रखिएगा, मच मोर इंपॉर्टेंट है भूमजी, बिल्कुल याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बना ये। तो सबसे पहले मणिपुर में नागा, म्यो और मोनसांग। नागालैंड में कौन सा बना? मणिपुर में नागा, म्यो और मोनसांग। एमपी में बैगा, भील, शहरिया, कोल और गोंड। क्लियर रहेगा, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके असम भी थे, वो भी हमने कराया, उड़ीसा भी हो गया। अगला जो क्वेश्चन बनेगा काफी important state, that name is the Rajasthan. तो एक बार पिछला क्विक रिवीजन करिए पहले, इसको देख लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे राजस्थान में। इसको जल्दी से एक बार देख लीजिए। राजस्थान में मीनाज, सहरिया और नायका। नायका ट्राइब कौन सी बन गई? पटेलिया और नायिका। तो राजस्थान में बंजारा भी है, सहरिया भी है, नायिका भी है। तो राजस्थान में याद रखेंगे नायका ट्राइब। राजस्थान में ट्राइब कौन सी बन गई? नायका। बिल्कुल याद रखेंगे, ट्राइब का नाम है नायका। राजस्थान में कौन सी ट्राइब बन गई? नायका ट्राइब। इसके बाद सिक्किम, अगला राज्य है सिक्किम, काफी इंपॉर्टेंट, खेंग चेद जोगा, कंचनजंघा नेशनल पार्क, और ये बनता है आपका पर्टिकुलर रीजन। सिक्किम में होती है भूतिया ट्राइब, भूतिया और लिम्बू और तमांग। तो भूतिया और तमांग याद रखेंगे। कौन सी ट्राइब है यहाँ? भूतिया, उटपटांग शब्दों नहीं, भूतिया। कौन सी ट्राइब है? भूतिया, बिल्कुल याद रखिएगा। सिक्किम में कौन सी बन गई? भूतिया। और दूसरी ट्राइब बनती है तमांग, दूसरी ट्राइब बनती है काफी इंपॉर्टेंट तमांग। दूसरी ट्राइब कौन सी है? तमांग, बिल्कुल याद रखिएगा। भूतिया और कौन सी बन गई? तमांग, दोनों याद रखिएगा। सिक्किम में भूतिया और तमांग, सिक्किम में भूतिया और तमांग, इन्हीं राज्यों के ज्यादा पूछे जाते हैं। त्रिपुरा में, सिक्किम में लेप्चा भी होती है, सिक्किम में लेप्चा, लेप्चा, लेप्चा। उत्तराखंड में खस ट्राइब और राजी और थारू, उत्तराखंड में खस राजी, उत्तराखंड में पूछा जाता है, काफी इंपॉर्टेंट ट्राइब है खस। उत्तराखंड में कौन सी आ गई? खस ट्राइब, काफी पूछा जाता है। उत्तराखंड में कौन सी ट्राइब आ गई आपके लिए? खस ट्राइब, बिल्कुल याद रखिएगा। उत्तराखंड में कौन सी? खस। दूसरा राजी, राजी ट्राइब कौन सी बन गई बेटा? राजी ट्राइब। पहले बन गई खस, दूसरी कौन सी बन गई? राजी, मच मोर इंपॉर्टेंट। और राजी के बाद बनी है थारू। कौन सी ट्राइब है? बिल्कुल याद रखिएगा, इसे जाना जाता है थारू। एक बार जल्दी से याद कर लीजिए, उत्तराखंड में कौन सी? खस। उत्तराखंड में कौन सी? खस। दूसरा राजी, तीसरा थारू। पर्टिकुलर सिक्किम में भूतिया, तमांग और लापचा। भूतिया, तमांग और लापचा। भूतिया, तमांग और लापचा। वेरी गुड, याद रखिएगा। याद रखिएगा, त्रिपुरा सबको पता है। वेरी गुड। तमिलनाडु में इरुला जनजाति, हिमाचल प्रदेश में बड़गा दग्गी। अगला है पर्टिकुलर उत्तर प्रदेश, बस दो और बचे हैं तो उसके पहले क्विक रिवीजन कर लीजिए एक बार। एक बार क्विक रिवीजन मैं आगे से फर्स्ट नंबर से कर रहा हूं, यहां से जब से येलो कलर आया है छत्तीसगढ़ से एक बार क्विक रिवीजन जल्दी से, फिर आगे बढ़ेंगे हम। एक बार जल्दी से यहां से पढ़ लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं प्लीज। छत्तीसगढ़ में बन गया अगरिया, भटरा, हलवा, सावर। गोवा में सिद्दी, गुजरात में भील और पटेलिया, जम्मू कश्मीर में गुज्जर और बाल्टी, झारखंड में मुंडा, कोल और संथाला, कर, कर्नाटक में अध्ययन और इरलुगा, मध्य प्रदेश में बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोंड, बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोंड, बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोंड। बिल्कुल याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। अगला जो बना इसके बाद पर्टिकुलर मणिपुर में नागा माओ मोनसांग, नागा माओ मोनसांग। इसके बाद उड़ीसा में खारिया, उराव, लोधा और भूमजी। वेरी गुड। और राजस्थान में नायका, सिक्किम, उत्तराखंड हो गया। अगले राज्य में बढ़ते हैं, अगला राज्य है उत्तर प्रदेश। अगला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, बिल्कुल याद रखिएगा। अगला राज्य है हमारा कौन सा? उत्तर प्रदेश, बिल्कुल याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में टाइप कौन कौन सी बहुत सारी है, जिसमें से खरवार, शहरिया, बैगा, अगरिया, चेरो, बुक्सा, थारू, भूतिया, राजी। तो इनमें से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ट्राइब है वो होती है हमारी कौन सी उत्तर प्रदेश में? चेरो, थारू और गोंड। उत्तर प्रदेश में पाई जाती है गोंड, थारू। पहले कौन सी ट्राइब आ गई बेटा? बिल्कुल याद रखिएगा गोंड। गोंड के बाद कौन सी ट्राइब आई है? थारू ट्राइब। गोंड के बाद कौन सी आ गई बेटा? थारू ट्राइब। और थारू ट्राइब के बाद याद रखिएगा चेरो, बिल्कुल याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। कौन सी जनजाति है? चेरो ट्राइब। कौन सी जनजाति है? चेरो जनजाति पाई गई है, बिल्कुल याद रखिएगा। कौन सी ट्राइब बन गई? चेरो ट्राइब, याद रहेगा। लास्ट बना है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में सावर, रंभा, चिक बरबैका, इस प्रकार की ट्राइब पाई जाती है। एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन ले लीजिए। वेस्ट बंगाल में है सावर किसान कोरा, वेस्ट बंगाल में है शावर। वेस्ट बंगाल में याद रखिएगा पर्टिकुलर कौन सी बन गई? सावर। वेस्ट बंगाल में कौन सी ट्राइब बन गई है? शावर, बिल्कुल याद रखिएगा। दूसरा बनता है हमारा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, कौन सा? महाली, महाली ट्राइब। कौन सी ट्राइब है? महाली ट्राइब कौन सी बन गई? महाली। दो ट्राइब हम याद रखेंगे। इनमें से सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ईस्टर्न स्टेट और यहाँ के हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा किस किस राज्य का हमें पढ़ना है। एक बार जल्दी से देख लीजिए। 28 में से पूरे स्टेट नहीं, केवल सबसे ज्यादा हमने शुरू किया रीजनल बिहाफ पर। सबसे ज्यादा अरुणाचल प्रदेश बना। अरुणाचल प्रदेश में अगर एक याद रख सकते हैं तो आपतानी याद रखिएगा, डफला, सांगपो, मिसमी, वांची, मोनपा याद रहेगा। असम में कौन कौन सी बन गई? गारो, खासी, बोरो, चकमा, मिकरी। गारो, खासी, वेरी गुड वेरी गुड। जल्दी से अंडमान निकोबार में जारवा, अंडमान निकोबार में कौन से बन गई जल्दी से क्लियर कर दीजिए। अंडमान निकोबार में हमारी है जारवा टाइप और सोमपेंस ट्राइब जो है पर्टिकुलर औरंग भी पाई जाती हैं, उन्हीं के बिहाफ पर चीजें चलती हैं। वेरी गुड, याद रखिएगा। उरांव, ओग्नेशो, सेंटलिप। अगर आपका जो ट्राइबल एरिया जो छूट गया है, मतलब जिस पे काफी ज्यादा परमिशन लेनी पड़ती है, वो है अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। यहाँ पे ट्राइब पाई जाती है। पहली ट्राइब है ओरॉन्स या उराव के नाम से जाना जाता है। दूसरी ट्राइब है ओंगेस। दूसरी ट्राइब हमारी कौन सी है? जाना जाता है इसे ओंगेस के नाम से। किस नाम से जानते हैं? बिल्कुल याद रखिएगा, it is known as Onges. किस नाम से जाना गया? ओंगेस के नाम से। तीसरी ट्राइब होती है सोमपेन। तीसरी ट्राइब होती है हमारी कौन सी? सोमपेन्स। बिल्कुल याद रखिएगा, मच मोर इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कौन सी ट्राइब है? सोमपेन। ट्राइब कौन सी बन गई? सोमपेन। तो कौन कौन सा आ गया, एक बार क्विक रिवीजन ले लीजिए। अंडमान में उराव, ओगेंस और सोमपेन। उराव, ओगेंस और सोमपेन, ये तीनों रिस्ट्रिक्टेड ट्राइब हैं, मतलब यहां आप एंट्री नहीं कर सकते। इस प्रकार का सिनेरियो यहां बनता है।
और इसी के बिहाफ पर पूरी चीजें क्या है यहाँ चलती हैं। मच मोर इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए रहेगा और ये आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं। इसी के बिहाफ पर पूरी चीजें क्या है आपके एग्जाम में भी बनती हैं। तो इसमें मोस्ट प्रोबेबली उम्मीद है पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट आपको क्या होंगे, याद होंगे। पूरा कॉन्सेप्ट इसी के बिहाफ पर चलता है, पूरा सिनेरियो यही रहेगा। क्लियर ना? तो अंडमान निकोबार याद रखिएगा, वेस्ट बंगाल साबर और महाली, यूपी में गोंड, थार और चेरो जनजाति हैं। उत्तराखंड में खास राजी, उत्तराखंड में खास राजी और थारू, खास राजी और थारू ट्राइब पाई जाती है। वेरी गुड, उम्मीद है यहाँ तक चीजें क्लियर है। इसमें टोटल ट्राइब में से approximate seven schedule tribe article, schedule tribe article 342, अगर आपसे पूछा जाए एसटी का वर्णन कहाँ है तो आप याद रखिएगा शेड्यूल ट्राइब जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 300 कहाँ पे वर्णन है, 342, 342 में अनुसूचित जनजातियों के बारे में बताया गया है हमें भारतीय अनुच्छेद के, और बताया गया कि over seventy seven hundred thirty schedule tribe have been noticed under, कितनी ट्राइब है टोटल बात की जाए तो टोटल जो ट्राइब है वो 730 से भी ऊपर हैं। जो लिस्टेड है वो 730 अप्रॉक्स है। 730 प्रजातियाँ आर्टिकल नंबर 342 के अंतर्गत हैं और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट हैं। और इसमें पर्टिकुलर 100% में से अगर ट्राइब 100% है तो इनमें से 97% आर लीव, संतानवे प्रतिशत जो होती हैं वो रूरल एरियाज में रहती हैं। मतलब इनमें से बहुत सारों का संबंध ही नहीं है। 3% ओनली इन सिटीज, शहरों में केवल या अर्बन एरिया में कितनी है, केवल 3% निवास करती हैं। तो पूरा का पूरा सिनेरियो क्लियर हो गया कि 97% रूरल या ग्रामीण एरिया में रहती हैं। आर्टिकल नंबर किसमें है बिल्कुल याद रखिएगा 342, किसमें चर्चा की गई 342 में। According to 2011, Madhya Pradesh has the highest tribal population in India. सबसे ज्यादा overall sex ratio 940 and the scheduled tribe have a sex ratio 990. 2011 के अनुसार, 2011 के अनुसार मैक्सिमम पॉपुलेशन जो है कहाँ है, मध्य प्रदेश में। सेक्स रेशियो की बात की जाए तो ओवरऑल बात की जाए तो ओवरऑल कितना है 2011 के अनुसार में, बिल्कुल याद रखिएगा दैट इज 940, 940 फीमेल है आउट ऑफ 1000 मेल में। लेकिन एसटीज की बात की जाए दैट इज 9 9 Zero. Nine ninety S की बात की जाए, बिल्कुल याद रखेगा नाइन नाइनटी और one thousand that is important for your examination. कई बार पूछा गया कि इनमें कितना सेक्स रेशियो रहता है, तो ये आपको पूरी चीज क्लियर हुई। एक बार हमने पूरा आपको क्विक रिवीजन बताया, उसी के बिहाफ पर पूरे कॉन्सेप्ट बनते हैं और इसी पर क्लासेस होती हैं। यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा। ये टॉपिक आपको पूरा पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, IMPORTANT TRIBES IN INDIA बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा गया। कौन से आर्टिकल में है अगर पूछेगा तो याद रखिएगा 342। टोटल कितनी है 740 से ऊपर। अगर 100% में लिविंग एरिया देखा जाए, रहने का स्थान, तो इनके जो रहने का स्थान है उसके हिसाब से 90% रूरल एरियाज में रहते हैं और 3% सिटीज में, शहरों में निवास करते हैं। स्टेट हमने पहले ही देख लिया है, कौन कौन से स्टेट में थे पर्टिकुलर। वेस्ट बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश में गोंड, थारू, चेरो जनजाति, उत्तराखंड में खस, राजी और थारू, सिक्किम में भूतिया, तमांग और लेपचा, लेपचा ट्राइब कई बार पूछा गया। राजस्थान में नायका और बंजारा, राजस्थान में नायका और बंजारा दोनों याद रखिएगा। उड़ीसा में खारिया, उराव, लोधा और भूमजी, मणिपुर में नागा, म्यो और मोनसांग, मध्य प्रदेश में बैगा, भील, सहरिया, कोल, गोंड, कर्नाटक में अध्ययन और इरलुगा, झारखंड में मुंडा, कोल, संथाला, मुंडा, कोल, संथाला। इसके बाद बनी जम्मू कश्मीर में गुज्जर और बाल्टी, गुज्जर और बाल्टी बिल्कुल याद रख। गुजरात में भील और पटेलिया, गोवा में सिद्धि याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ में अगरिया, लोहासुर, भटरा, हलवा, सावर, बिहार में असुर, बैगा, गोंड, संथाला, थारू, बंजारा, असम में गारो, खासी, बोरो, ये सब पहाड़ियों के नाम हैं। अरुणाचल प्रदेश में अपतानी। यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, वेरी गुड। यहां तक पूरी चीजें क्लियर है। कौन से आर्टिकल के तहत जोड़ा गया, जल्दी से जवाब दे दीजिए। In which article that have the Indian constitution, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के वर्णन में है, कहां पे इनकी चीजें हैं, जल्दी से बता दीजिए हमें। कहां तक, कौन से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत। वेरी गुड, वेरी गुड, सही जवाब है। कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा है पर्टिकुलर अगर आपसे पूछा जाए तो आर्टिकल नंबर 342। कौन से अनुच्छेद में चर्चा है, आप याद रखिएगा अनुच्छेद 342 में। किसमें बात की गई है? अनुच्छेद 342 में ये चर्चा की गई है कि भारत में ये कॉन्सेप्ट क्या है, होना चाहिए। टोटल कितनी है? टोटल आपको याद रहेगा 730 एबव, 730 से लगभग लगभग क्या है, ऊपर रहती हैं। रहने का स्थान भी हमने क्लियर कर दिया, कहां पे कौन सा सिनेरियो बना है, यहां तक पूरी चीज क्लियर रहेगी। क्लास चैनल को Subscribe करिएगा, like करिएगा। क्लियर है पूरा कॉन्सेप्ट? IMPORTANT TRIBES हमेशा 2 से 3 नंबर का आया है, एसएससी जीडी के लिए मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन बनेगा यहां से। क्लियर, वेरी गुड। बाकी की चर्चा हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। क्लियर, ठीक, थैंक यू।